हलो दोस्तो माइ लिट्री टेरस कारडन में आपका स्वागत है और आप सब कैसे हैं उमीद करती हूं अच्छे होंगे और इस बरसात के मौसम में अपने पेड़ पौधों का बहुत अच्छे से खयाल भी रख रहे होंगे आप ये देख रहे हैं ये दो खुब्सुरस से पौट रखे हैं ये पौट ना दोस्तो घरी पर बन जाते हैं और बहुत इसली बन भी जाते हैं और इसके लिए आपको कोई पैसा ख़च करने की जरुद भी नहीं है हमारे घर की वेश्ट से बहुत इसली बन जाते हैं आईए दोस्तो आज हम इस पौट को बनाना सीखेंगे यह देख रहे हैं मैंने इसमें एक पौट में मनी प्लांट लगा रखा है और मैंने इसमें यह सिड़ी लगा रखी आप देख सकते हैं यह देखेंगे और इसमें मैने ये ग्रेय लक्षमी का पॉधा डगा रखता है। ये पोटल से टीजली बन जाता है और बेहस जल्दी बन जाता है। देखेından हैं दोस्तो मैं आपको बताती हूं I bottle मेरी fanile की वैसे तो cold drinks की bottle से भी बन जाता है ये fanile की bottle मैंने cut को रखी है कि देखी है इसको cut करने के बार इश हे मैंनेत Okay ये जो आपको दिख रहा है और इसको-अब हम स्ट मेisse यह देखो दिख रहा है इस बॉटल के धकन को मैंने इसमें कट टाइट कर दिया है ठीक है अब यह मेरे पास एक सिड़ी है इस सिड़ी को यह जो हॉल है इसकी बीच में सेंडर में इस तरीके से लगा देना है लग गया कि वापी देख रहे हैं यह एलफी है इसको दोस्तो मैंने यहां पर इस तरीके से यहां लगा दिया है सेंटर में ठीक है यह दोस्तो मैंने एलफी लगा कि इसको चिपका दिया है आप देख सकते हैं इसको थोड़ी देर आप रेष्ट पर छोड़ सकते हैं यह ऐसे चिपक जाएगी और एक चीज़ी और दिखा दूँ मैं आपको यह देख रहे हो यह बिल्कुल हॉल सिड़ी के बीचों भी सेंटर में चिपकाना है कि हॉल आरपार होगा इसका यह पॉट का हमारे ड्रेनिस हॉल बन जाएगा दोस्तों देख रहे हो यह तो हो गया हमारा पॉट कम्प्लीट अब इसको हम दोस्तों पेंट कर सकते हैं यह देख रहे हैं इसमें मैंने एक पॉट लगा रखा था है थोड़ा सा बौधा लगा होगा था इस पॉट में मैं आपको सिफ दिखाने के लिए दिखाली किया है यह देखिए देखिए दिख रहा है आपको यह बॉटल मैंने इस तरीके से थोड़ा सा डिजाइन बना के और चोटी बॉटल की जो कोल्डरीं की बॉटल थी उसका बना रखा है आप भी इस तरीके से डिजाइन बना सकते हैं और कोई भी पधा आप इसमे जब लगा सकते हैं, लिए देखें हैं दोस्तों तो मैंने इसको अभी अभी चिपकाया है, यह देखें, यह मैंने बॉटल थाई लीडर की बॉटल होती है ना, जो, मैंने यह नया पॉट बनाया है, क्योंकि अब इसमें पेंट नहीं किया है, मैं आपको सिर्फ दिखा रही ह कि इस बॉडल काट के और सिटी में चिपका के स्वैल तैयार करके अपनी और इसमें डाल दो और फिर हम इसलिए इस तरीके से पौधा लगा सकते हो, मनी प्लांट लगा सकते हो, सिंगोनियम लगा सकते हो, स्वीट पिटटो वाइन लगा सकते हो, कोई भी वाइन लगा सकते ह आप इसमें इस तरीके के पौधे लगाए जिसकी जड़ हल्कियो और इसली ग्रो हो जाए देख रहे हैं दोस्तों तो पैंट की तो दोस्तों हम अपने मंचा है कलर इसमें लगा सकते हैं अच्छा लग रहा है ना मैंने दोस्तों ये कम से कम आधाधा जन कॉट ऐसा बना रखा है हम इसको सेंटर टेबल पे रख सकते हैं और भी हम कहीं भी इसको सजा सकते हैं ये प्लांट भी कुछ ऐसे हैं जो इंडोर चल जाते हैं मनी प्लांट भी इंडोर चल जाती है सिंगोनियम भी इंडोर चल जाता है और ये जो मैंने ग्रह लक्षमी का पौधा लगा रखा हैं दोस्तों ये भी इंडोर चल जाता है तो हम इंडोर को अपने घर के एरिये में भी कहीं सजाने के लिए दोस्तों रख सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो दोस्तों तो इसे लाइक भी करना सब्सक्राइब करना और शेयर करना नमस्कार दोस्तों